हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? गुड इवनिंग सभी को। और ये ब्लॉग है पाँच बजे मॉर्निंग से और आप लोग सोचेंगे कि पाँच बजे उठ के मैं क्या करने लगी। तो ये सुबह मैंने जब उठी थी तो मैं आई थी फूल तोड़ने, तो यहाँ मैंने थोड़ा सा रिकॉर्ड कर लिया था। देखिए अभी सुबह का मौसम है और अभी बहुत ही अंधेरा था, लेकिन मैंने ना वीडियो में थोड़ा ब्राइटनेस बढ़ा दिया है क्योंकि बहुत ही डार्कनेस दिख रहा था इसके वजह से। और फूल तोड़ने के बाद मैं आ गई थी काम करने के लिए। तो काम कुछ ऐसा था कि जो मेरे वहाँ आप लोगों ने देखा था कि आगे कटरन में लकड़ियाँ रखी हुई थी और कुछ घर पे पेड़ कटे हुए थे, तो लकड़ियाँ आई थी तो सारा लकड़ी गया था मशीन पे। तो ये जो सामने देख रहे हो ना, वो पटरा निकला हुआ है, उससे चौकी और दरवाजे बन जाएंगे। और ये वाला है जो चूल्हे में जलाने के लिए निकाला गया है, मतलब ये ख़राब लकड़ियाँ हैं, जलने वाली हैं, तो इनको जो दुछत्ती होता है उसमें डालना था सारा। और इसके लिए हम लोगों ने सुबह उठा था क्योंकि अभी सुबह में बहुत जल्दी धूप निकल जाता है तो गर्मी होने लगता है मॉर्निंग में ही काम करने पे।
गुड मॉर्निंग डागू, गुड मॉर्निंग काऊ काऊ, गुड मॉर्निंग काऊ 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 काऊ। तुम्हारा कनवा कैसे ऐसे है जी? एक ठो नहीं मारेंगे।
सो, वो सब काम करने के बाद मैं बना रही थी kada. तो ये जो kada में ये लकड़ी टाइप का पड़ा हुआ है ना, इसको गुरुच बोलते हैं, जो हमारे घर के बगल में जंगल दिख रहा है उसमें ही ये मिल जाता है। तो ये बुखार में बहुत ही मतलब फ़ायदेमंद होता है। और इस समय कोरोना का टाइम चल रहा है तो आप लोग भी kada ज़रूर बना के पीजिए। तो ये गुरुच है, इसमें डाला है मैंने थोड़ा सा अजवाइन और पानी। इसको बस ऐसे ही सिंपली खौला लेना है। जब ये पानी हाफ बचे तब इसको छान के और थोड़ा सा क्वांटिटी में पीना है, यानी कि आधा गिलास पी लिया चाय जैसे, थोड़ा थोड़ा ही पीना है क्योंकि इतना कड़वा लगता है ना कि पूछना नहीं है। और एक तरफ मैं छौंक रही थी चना, क्योंकि पापा को कहीं जाना था तो सुबह में ही मैं ये नाश्ता तैयार कर रही थी पापा के लिए बस। तो यहाँ लहसुन लहसुन नहीं डाला था मैंने, मिर्चा और तेल में प्याज को गला लिया था थोड़ा। उसके बाद चना डाल दूँगी, नमक और हल्दी थोड़ा सा डाल के मैं इसको भून लूँगी। और मुझे सुबह में चना का नाश्ता बड़ा ही अच्छा लगता है, तो हम लोगों ने थोड़ा थोड़ा खा लिया था। पापा थोड़ा ही खा के गए थे क्योंकि उनको एक दो घंटे के लिए कहीं जाना था मॉर्निंग में ही, तो बोले कि जब तक आऊँगा तब तक थोड़ा भूख लग जाएगा। और शुगर है पापा को, तो पापा को थोड़ा शुगर वाले पेशेंट को आप लोगों को पता होगा थोड़ा भूख लगता है जल्दी ही, तो इसकी वजह से हम लोगों ने नाश्ता बना दिया था और काम हो गया था। लकड़ियाँ रखने में हमको लग रहा है कि ऑलमोस्ट दो घंटे लग गए थे, पाँच से साढ़े सात, दो ढाई घंटे लगे थे। और हम लोगों ने नाश्ता भी बना दिया, मैंने बना दिया नाश्ता और पापा खा के चले गए थे नहा वहा के। पापा, मैं और सिस्टर मिल के तीनों लोगों ने लकड़ियाँ रख दी। बाकी ऐसे ही काम रोज़ का लगा रहता है यार, क्या करेगा कोई।
हेलो फ्रेंड, और सुबह का जो काम सारा था फिनिश हो गया, मैंने आप लोग को दिखाया। और अभी टाइम क्या हो रहा है, टाइम हो रहा है सात बज के पच्चीस मिनट, सात पच्चीस हो रहा है। और सिस्टर बर्तन वर्तन फोड़ फाड़ रही है, इधर उधर कुछ कर रही है। और आज मैंने इसको डांटा सुबह सुबह एक्सरसाइज करने के लिए। गोला गुड मॉर्निंग बोला।
Hi good morning.
अरे बाप रे, लग रहा है नींद में है। और अभी बनेगा आज ना पत्ता, अरवी का पत्ता बनेगा, तो मैं चलूँगी अभी काटने हो और लेके आऊँगी। और छोटा वाला भाई फ़ोन किया था कि मेरे लिए और दादाजी के लिए खाना बना देना, तो मैं बोली ठीक है। तो बनेगा दाल चावल अरवी के पत्ता का रिकवच जो बोलते हैं ना वो बनेगा, और मतलब कि पकौड़ी, बहुत लोग रिकवच नहीं समझते हैं तो पकौड़ी है धीरे धीरे। और उसके बाद से कुछ सब्जी बनेगा। और आटा ख़त्म हो गया दो दिन पहले, तो गेहूं दे के आया गया है मशीन पे, अभी आटा आया नहीं क्योंकि लाइट परसों रात में बहुत आंधी थी ना, कल वाली रात में बहुत आंधी थी, नहीं परसों रात में बहुत आंधी थी, तो लाइट नहीं आया था कल पूरा दिन, तो पीसा नहीं था। अभी आज पीसा है, तो भाई से बोली हूँ कि आना तो जाना आटा लेके आना, आटा ख़त्म हो गया है, तो जाएगा लेके आएगा। और अभी चलिए पत्ता काटूंगी। और क्या रखा है बाल्टी, और काढ़ा जो बना था ना मैंने नहीं पिया है, पीऊँगी हिम्मत जुटा के क्योंकि बहुत ही कड़वा लगता है। तो चलिए पत्ता कट कर लेते हैं। और ना दिखाऊं दरवाजे पे मिट्टी गिर गया चार टाली, उसको भी हम लोग को ना फैलाना है, लेकिन आज नहीं, आज तो हालत ख़राब है, बहुत ही ज़्यादा काम था, हो गया है सारा और हालत ख़राब हो गया है। तो चलिए ब्लॉग कंटिन्यू करते हैं। ऐसे देख रही है, ऐसे कैसे दे दूँ दिल तुझको यार बड़ा। देखिए मिट्टी गिरा हुआ है तो इसको फैलाना है। चार टाली है, वन टू थ्री, और एक इधर है फोर, और एक पीछे है फाइव, नहीं एक पीछे है और तीन है, चार टाली। तो चलिए पत्ता कट कर लेते हैं, फिर आप लोगों से बातें करते हैं। ये खेत वाली मिट्टी गिरी है ताकि इधर फैला जाएगा ना। ये वाली जो मिट्टी है जिसमें सब्जी बोई गई है वो पूरी बालू वाली मिट्टी है, तो उसमें सब्जी अच्छे से नहीं उग पाती हैं, तो ये वाली गिराई गई है। इसमें मतलब जब सब्जी का जगह खाली होगा तो ये मिट्टी उधर डाला जाएगा ताकि सब्जी अच्छे से उग पाए। चलो चलते हैं। पिछले वीडियो में मैंने आपको दिखाया था कि मैंने पत्ता दिखाया था, पत्ता क्या तोड़ा, टमाटर, धनिया, बैगन दिखाऊं कितना बड़ा सा है भैया, बैगन बैगन कितना बड़ा सा, किसी से बोलना नहीं आप लोग। और ये देखिए फूल निकल रहा है, सूरज खिल रहा है। आओ छोटी, तो इसको काटना है, इस वाले बाल्टी में रखना है और वाइट कपड़े से अरवी के पत्ते को बचा के रखना चाहिए, क्योंकि अगर उसका दूध लगता है ना तो फिर कपड़ा ब्लैक हो जाता है।
कहाँ गया अम्मा, कैसे जाइए मैं? है बगल से पर्दा खोलने जा रहे हैं हम तो।
तो आप लोगों ने देखा मैं कितनी बड़ी गायिका हूँ, आप लोगों ने मेरा गाना सुना ही। तो ये डंठल के साथ ही मैंने अरवी का पत्ता कट करके ला दिया था। और ये जितनी क्वांटिटी में अरवी का पत्ता है ना, ये पत्ता हमको लग रहा है कि सत्तर अस्सी रुपये में मार्केट में मिलेगा, क्योंकि पाँच पत्ते दस बीस रुपये में शायद मिलते हैं। मैंने तो कभी ख़रीदा नहीं, लेकिन कहते हैं लोग। और यहाँ पे ये डंठल के साथ कट करके लाई थी, क्योंकि डंठल के साथ ना कट करो ना तो अगर डंठल उसमें सड़ने लगता है तो कूड़ा जैसे हो जाता है, फिर अच्छा नहीं लगता है। तो इसलिए मैंने डंठल के साथ ही कट किया था। और कट करके लाने के बाद मैं डंठल से पत्तियाँ अलग कर ले रही हूँ। और ये बहुत ही टेस्टी लगता है, मेरा तो वन में से मतलब फेवरेट है, मैं अक्सर बनाती रहती हूँ। तो यहाँ मैं ला दी थी और इसको फटाफट से कट कर लूँगी। कट करने के बाद फिर वॉश करूँगी और इसको दो तीन पानी एक एक पत्ते करके वॉश करने होंगे। तो यहाँ कट करने के बाद मैंने डंठल दिया डाल दिया था बाल्टी में और उसके बाद से मैं इसको धुल लूँगी। तो यहाँ देखिए मम्मी ने थोड़े से करेले तोड़ के लाए थे, चार पांच भिंडी लाई थी, ये दोनों मिला के कलौंजी बन जाएगा तो खाने के लिए हो जाएगा। और टमाटर भी कुछ लाए थे, बाकी लहसुन का पत्ती और उसको बनाने के लिए मतलब पत्ते को बनाने के लिए मम्मी ने यहाँ कुछ मसाले रखे थे, जिसमें जिसमें था कटा हुआ आम, लहसुन, जीरा, धनिया, मिर्चा सूखा, और ये जो हरा मिर्चा है ना बिल्कुल भी तीखा नहीं है, और एक प्याज और लहसुन की कुछ पत्तियाँ। तो यहाँ मैं सिलबट्टे पे ही मसाले पीसती हूँ, किसी भी सब्ज़ी में डालने के लिए मैं सिलबट्टे पे ही मसाला पीसती हूँ। और काफ़ी ज़मीन आसमान का अंतर होता है सिलबट्टे के मसाले से बना सब्ज़ी का टेस्ट और मिक्सर से मिक्सर में पीसी हुई मसाले के बना सब्ज़ी का टेस्ट बहुत ही अलग होता है। आप लोग के वहाँ अगर सिलबट्टा होगा तो आप लोग जानते होंगे। और यहाँ मसाला पीसने में थोड़ा टाइम लगता है, लेकिन बहुत ही टेस्टी सब्ज़ी होता है। मैं तो हमेशा डिफरेंट मतलब कि पता चल जाता है ऐसे ही कि ए, मतलब मसाले का टेस्ट से ही सब्ज़ी का टेस्ट आता है तो पता चल जाता है। तो यहाँ फटाफट से मसाले पीस लूँगी। ये तो मैं थोड़ा यहाँ फास्ट फॉरवर्ड कर दी हूँ क्योंकि बहुत लंबा वीडियो हो जाएगा तो आप लोग आप लोग कहोगे कि प्रिया दी लंबा वीडियो डाल दी। और यहाँ ना मैं एक साल से ब्लॉगिंग कर रही हूँ, लेकिन फर्स्ट टाइम मैंने ये सिलबट्टे पे मसाला पीसते हुए आप लोगों को आप लोगों के साथ शेयर किया है। और एक।
कमेंट मुझे किसी का आया था, उनका नाम है अनीता दुबे। तो उन्होंने किया किया था कमेंट कि आप ऐसे ही गोलू मोलू रहिए, क्योंकि आप लोग ना नेचुरल चीज़ें करते हो और हर काम करके मेहनत से काम करके और का खाते हो आप लोग। और सिलबट्टे पे आज भी कोई मसाला नहीं पीसता है, लेकिन आप लोग पीसते हो, आपके वहाँ मैं हमेशा देखती रहती हूँ। तो ये अच्छा होता है, इतना आलस नहीं करना चाहिए, क्योंकि जितनी ही हमारी ना सुविधाएँ बढ़ती हैं उतने हम, हमारी बीमारियाँ भी बॉडी में बढ़ जाती हैं। तो यहाँ मसाला देखिए, कोई कमी नहीं है कि मतलब कोई अगर कटोरी में हम इसको रख दे तो कोई कह नहीं सकता कि मिक्सर की पिसी हुई मसाला नहीं है। और यहाँ मैंने पत्ते लपेट के दे दिए थे मम्मी को बनाने के लिए।
सो फ्रेंड रिक्वच का जो सारा कुछ तैयारी होता है वो मैंने करके मम्मी को दे दिया। मम्मी चूल्हा पे उबाल रही हैं, जैसा कि मैंने आपको दिखाया। और अभी मैं चल रही हूँ नहाने। खाना मम्मी ने आज बनाया है और भाई अभी तक नहीं आया, साढ़े नौ हो गया। तो मम्मी ने बोला कि सबके लिए आज चावल बन जाएगा लंच में और रोटी नहीं बनेगा, तो चावल दाल करेले का सब्जी और रिक्वच जो है वो बन रहा है। और अभी मैं चल रही हूँ नहाने। नहाने के बाद से थोड़ा सा मेरे पेट में दर्द हो रहा है तो थोड़ा आराम करूँगी। और सुबह से ये बहुत एक बोला जाता है भोजपुरी में टिटिम्मा वाला काम, वही टिटिम्मा वाला काम है, बहुत सारा तामझाम होता है इसमें तो। तो सारा कुछ कर दिया मैंने, उतना मसाला पीसा, बेसन फेंटा, पत्ता लपेट के मम्मी को दे के फिर मैं खाली हो गई और मैं चल रही हूँ नहाने। नहाने के बाद से फिर मैं अब दोपहर में मिलूँगी। ओके।
सो, इसके बाद से जब मैंने दोपहर सुबह मैं आपसे बात करी थी तो मैंने बोला था थोड़ा मेरे पेट में दर्द है, तो दिन भर मैंने किया आराम और फिर शाम को काम हो गया था। तो यहाँ किचन के कुछ डिब्बे हो गए थे गंदे, जिनको मैंने धुल दिया था। और आज चूल्हे पे खाना बन रहा था शाम को, तो मैंने सोचा कि मम्मी चूल्हे पे के पास बैठ गई हैं, तब तक मैं किचन साफ़ करके और डिब्बे धुल लेती हूँ। यहाँ रोटियाँ सिक गई थी चूल्हे पे और डिब्बे भी मैंने साफ़ कर दिए थे। किचन का स्लैब मैंने साफ़ कर लिया था, पोंछ दिया था। और ये जो नीचे डिब्बे दिख रहे हैं ना, ये थोड़े गंदे डिब्बे हैं, तो जो मैंने ऊपर के डिब्बे धुल के डाले हैं वो सुबह में सूख जाएगा। फिर मैं इन इन सब डिब्बों का सामान उसमें ट्रांसफ़र करके और ये डिब्बों को वॉश कर दूँगी। और ये मसाला मैं लेके आई थी I think कि मार्च में कि कब मैं ये मसाला लेके आई थी। और वैसे पिसे हुए मसाले पैकेट के मेरे वहाँ बहुत ही इस्तेमाल नहीं होते हैं, तो इसका एक्सपायर डेट हो, मतलब ख़त्म डेट इसका ख़त्म हो गया था, तो ये ख़राब हो गया था मसाला, तो अब इसको फेंक दिया जाएगा। तो ये ब्लॉग यहीं तक का है, मिलते हैं अपने नए ब्लॉग में। इंस्टाग्राम पे आ जाइए, बातें करते हैं। मिलते हैं अपने नए ब्लॉग में। Till then bye bye, love you so much.